स्वागत है दोस्तों Geek Panab में। आज हमारा वीडियो है, हम लोगों ने मोगलिक्स से एक TP-Link का राउटर मंगाया है er605। तो इसका अनबॉक्सिंग हम लोग करते हैं और देखते हैं हम लोगों को इसमें क्या-क्या है फैसिलिटीज़ वगैरह, कॉन्फ़िगरेशन भी देखेंगे। तो देखिए एक कार्ड था एफ जी टेक का, जहाँ से उन्होंने मोगलिक्स को दिया था। तो ये है आपका TP-Link का ओमाडा गीगाबाइट vpn router. आप VPN वगैरह भी कॉन्फ़िगर कर सकते हैं घर से ऑफिस का नेटवर्क या ऑफिस से घर का नेटवर्क एक्सेस करने के लिए। 3 साल की वारंटी के साथ आता है आपका ये। और ये मोगलिक्स पे मेरे को बहुत कम प्राइस पे मिला, अमेजन वगैरह पे प्राइस थोड़ा ज़्यादा आ रहा था। तो देखिए ये बिल्कुल ब्रांड न्यू है। तो मैं मोगलिक्स से मेरा ये दूसरा प्रोडक्ट है। तो देखते हैं अंदर में क्या क्या है इस राउटर के डब्बे में। तो इस तरह का है, देखिए ये मेटल का राउटर है, प्लास्टिक बॉडी नहीं है। और हीट डिसिपेशन भी होता है इसमें मेटल वाल रहने के कारण। आगे में देखिए 3 एलईडी है, यूएसबी आप लगा सकते हैं। और इस तरह से आपका सबसे पहले वैन का है, उसके बाद जो है एक और वैन लगा सकते हैं, या फिर वैन बना सकते हैं, या फिर लैन भी बना सकते हैं। और ये है आपका एडाप्टर 12 वोल्ट का। उसके बाद चलिए हम लोग देखते हैं और क्या है इसका। हम लोग बूटिंग टेस्ट भी करेंगे। तो बूटिंग टेस्ट इसका जान लीजिए दोस्तों, बूटिंग टेस्ट करने के बाद मेरे को पता चला बूटिंग टेस्ट का बहुत ज़्यादा है, बट ये है कि बूटिंग करने के बाद लगभग आप चलाते रहिए, इसको कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। ये देखिए ये पावर का एलईडी सिस्टम और नीचे में यूएसबी का है, लिंक और एक्ट का है उधर साइड में जो उसमें नोटिफाई किया हुआ है वाइट कलर से। और इसमें कुछ नहीं है, बस इसको आप अपने वाईफाई राउटर के पहले लगा सकते हैं। तो आप लैन वगैरह में आप वन जी बी पी एस तक का स्पीड आपको मिलेगा। वैन पे भी आप इस पर वन जी बी पी एस का स्पीड ले सकते हैं। दूसरा वैन भी लगा सकते हैं इसमें, या फिर 4 लाइन लगा सकते हैं, आप पे डिपेंड करता है। आप वी लैन भी इसमें कॉन्फ़िगर कर सकते हैं दोस्तों, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो हम लोगों ने गेमिंग के लिए इसको लिया है, लैन गेमिंग के लिए। तो 4 पीसी हमारा है लैन गेमिंग पे, तो चारों हम लोग इस पर खेल सकते हैं। तो जैसे मैंने बताया दोस्तों, ये इसमें आप 2 वैन भी लगा सकते हैं। ये देखिए ये हमारा जो है, देखिए दोस्तों कॉन्फ़िगरेशन पार्ट बहुत आसान है। तो हम लोग आते हैं सबसे पहले लॉगिन कर लेते हैं। तो हम लोगों ने एडमिन की जगह जो है अपना यूज़र नेम Geek Panab डाला था, तो बाय डिफ़ॉल्ट Geek Panab लिए हुए हैं और पासवर्ड हम लोग डाल देंगे तो ये ओपन हो जाएगा।
उसके बाद चलिए पहला पेज जो है इस तरह से थोड़ा स्लो खुलता है पहली बार में। तो वर्जन टू का है ये हार्डवेयर और इसका लिंक जो है अभी अब दिखा रहा है। तो जियो फाइबर से भी हम लोगों ने कनेक्ट किया हुआ है दोस्तों, एयर फाइबर से, उसका भी वीडियो मैं कल डाल दूंगा। वैन या लैन वन देखिए इसमें है, तो दूसरा वैन पे हम लोगों ने लगाया हुआ है, पहला वैन खाली छोड़ा है। तो इस तरह से इतना आईपी जो है वो हम लोग को दिखा रहा है जियो एयर फाइबर का। उसके बाद आइए हम लोग देखते हैं और भी इसमें क्या क्या फंक्शन है। तो देखिए पहला वैन हम लोगों ने डिसेबल करके रखा, ये हम लोग का मेन लिंक आएगा इसमें फाइबर का। तो इसमें आप दो तीन अप वैन डाल सकते हैं, इसका ध्यान रखिएगा। एक, एक डिवाइस अभी हमारा कनेक्ट है इस पर, जो कि वाईफाई के थ्रू काम कनेक्टेड है। उसके बाद हमारा आईपीटीवी भी है इसमें फैसिलिटी, उसका मैक जो है जो जो वैन का है, अगर आपका दूसरा मैक था और आप वो मैक चाहते हैं तो यहाँ पे पुराने वाले का मैक डाल देंगे तो आपको ऑपरेटर से मैक रिस्टोर नहीं कराना पड़ेगा। उसके बाद देखिए वीलैन का ऑप्शन जैसे मैंने पहले बताया, तो अभी जो है वीलैन जो हम लोग ने डिलीट कर दिया था, बट आप इसमें दो वीलैन बना सकते हैं, दो दो पोर्ट को असाइन कर सकते हैं या फिर अलग अलग चार वीलैन बना सकते हैं। उसका देखिए वैन या लैन वन, यहाँ पे I P V six का भी फैसिलिटी है, आप I P V six भी फैसिलिटी जो है यूज़ कर सकते हैं इसमें। तो इसको हम लोग को नहीं यूज़ करना है, हम लोग इसको हटा दे रहे हैं अभी। यूएसबी वाला ऑप्शन है, जो यूएसबी रहेगा, यूएसबी मॉडेम भी आप इसमें लगा सकते हो तो दिखेगा आपका इसमें। आप ड्राइव लगा के शेयर, शेयर भी कर सकते हैं नेटवर्क में उसको, आपका एक्सेस हो जाएगा वो। उसके बाद देखिए यहाँ पे प्रेफरेंस में आईपी ग्रुप का फैसिलिटी है, इसमें आप आईपी ग्रुप बना सकते हैं। यहाँ पे देखिए इस तरह से हेल्प का दिया हुआ यहाँ पे कैसे करना है, आपको नहीं भी आता है तो आप बना लेंगे। वीपीएन का आईपी पूल लिस्ट है, वीपीएन को आईपी में कितना आईपी आप असाइन करेंगे उसके लिए है। वीपीएन मैंने पहले बताया था, तो वीपीएन फैसिलिटीज़ में बहुत अच्छा है, इसका ध्यान रखिएगा। ट्रांसमिशन वाले में आते हैं हम लोग, यहाँ पे नेट है, उसमें वन टू वन नेट है, वर्चुअल सर्वर, पोर्ट फॉरवर्डिंग वगैरह ये सब है। बैंडविड्थ कंट्रोल है इसमें, बैंडविड्थ कंट्रोल आप इनेबल करेंगे तो कितना परसेंटेज जो है मैक्सिमम पे जाएगा तो उतना पे आपको रिजर्व करना है तो वो अपना सिलेक्ट कर लेंगे आप। उसके बाद क्वालिटी ऑफ सर्विस है, यहाँ पे देखिए वैन का जो है हम लोग ने डिसेबल करके रखा है, तो वन जी बी पी एस का देखिए वहाँ पे जो इनबाउंड आउटपुट है आप वहाँ पे एक अपने अनुसार डाल सकते हैं। सेशन मॉनिटर देखिए यहाँ पे है मॉनिटर करने के लिए, तो लिंक बैकअप और ऑनलाइन डिटेक्शन, ये अब दूसरा वैन मेरा अप होगा तो ये दिखाएगा। फायरवॉल का ऑप्शन है इसमें बिल्कुल टीपी लिंक वाले राउटर की तरह, ताकि लोगों को ये इजी रहे। तो ओमाडा का ये बहुत अच्छा है दोस्तों, और मैंने पूरा ओमाडा से कॉन्फ़िगर किया हुआ अपना घर, तो मैं उसका भी वीडियो डालूंगा। वेब फिल्टरिंग वगैरह का भी ऑप्शन है। सबसे बड़ी बात है कि इसका प्राइस बहुत कम है, उसमें आपको इतना सारा फैसिलिटी मिल जा रहा है, बट परफॉर्मेंस का बहुत अच्छा है। यहाँ पे देखिए वीपीएन का जो आप बनाएंगे उसका यूज़र्स वगैरह यहाँ पे डाल सकते हैं आप।
यहाँ पे ऐड करके अकाउंट नेम और पासवर्ड वगैरह ये सब डालना पड़ेगा। उसके बाद और भी फीचर्स देखिए इसमें, ऑथेंटिकेशन है। ऑथेंटिकेशन सेटिंग में वेब ऑथेंटिकेशन का पोर्टल्स के थ्रू आप ऑथेंटिकेट करा सकते हैं लैन में। जो भी यूज़र जो है यहाँ पे ऑथेंटिकेशन पेज का पिक्चर डालना पड़ेगा आपको, इन्फॉर्मेशन लिखना पड़ेगा, तो यूज़र को यूज़र नेम पासवर्ड डालना पड़ेगा। यहाँ पे यूज़र मैनेजमेंट है और कॉन्फ़िगरेशन बैकअप है, आप बैकअप ले सकते हैं अपना। ऑथेंटिकेशन स्टेटस जो है अगर कोई कनेक्ट वगैरह करेगा तो उसका दिखाएगा। डायनेमिक डीएनएस का देखिए इतना सारा ऑप्शन है इसमें, चार है इसमें, बाकी सब में दो ही मिलता है, बट इसमें चार है। कस्टम भी आप बना सकते हैं। यूपीएनपी मैंने कल भी बताया था, यूपीएनपी इनेबल रहेगा तो वो आपका जो है दिखाएगा टोरेंट वगैरह यूज़ करने के बाद आईपी या फिर कैमरा का भी दिखाता है। यहाँ पर डीएनएस रिपीटर भी आप बना सकते हैं। डीएनएस प्रॉक्सी में देखिए बहुत अच्छा फीचर है ये। वेबसाइट वगैरह जो आप लोग रेगुलर करते हैं तो, तो वो उसका कैशिंग यहाँ पे आएगा सारा जो है। उसके बाद सिस्टम टूल में ये एडमिन का पेज, इसमें आप फैक्ट्री रिस्टोर कर सकते हैं, रिबूट कर सकते हैं। फर्मवेयर अपग्रेड कंट्रोलर सेटिंग है, अगर आप कंट्रोलर लगा रहे हैं तो उसको यहाँ इनेबल करिएगा। तो हम लोग ने लगाया है, मैं वीडियो उसका डालूंगा बाद में। उसके बाद टाइम सेटिंग है, तो हम लोगों ने इंटरनेट से इसमें अपडेट करने का ऑप्शन डाला है। उसके बाद सिस्टम लॉग है, सिस्टम लॉग देखिए इतना सारा है, तो इसको डिलीट हम लोग कर रहे हैं। तो देखिए इतना सारा फीचर्स, बहुत अच्छा फीचर था। स्टैटिक वाला कल मैंने बताया था वीडियो में कि स्टैटिक राउटिंग के लिए, तो यहाँ पे देखिए हम लोगों ने स्टैटिक राउटिंग करके रखा हुआ है। आगे हम लोगों ने एक और स्विच लगाया हुआ है, तो ये स्विच का आईपी है दोनों का। तो इस तरह से जो है हमारा स्टैटिक राउटिंग जो है जा रहा है। इसमें रिवर्स राउटिंग चलता है दोस्तों, हमेशा याद रखिएगा राउटिंग में इसका नहीं बल्कि अपोजिट साइड वाले का जाएगा। तो ये छोट, छोटा सा वीडियो था, वीडियो अच्छी लगी चैनल को लाइक करिएगा। धन्यवाद।